हमारी आदत सी बन गई है ये कल्युक खराब है, ये गर्मेंट खराब है, ये मुख्यमंत्री गड़बड है, ये प्रधान मंत्री गड़बड है ज़राच चेक करें कई ऐसा तो नहीं कि हमारा स्वभाव सबसे गड़बड है हमारे दुखों का कारण ये संसार नहीं है जो सबसे गड़बर चीज है वो है हमारा अपना ही मन सबसे बड़े शत्रू बाहर नहीं है सबसे बड़े शत्रू है काम, क्रोध, लोब, मौ हमारा अनियंतृत मन जो हमारे ही भीतर है बुद्धी के मापदंड के लिए दो पैमाने हैं प्रम्क एक IQ और एक EQ IQ है Intelligence Quotient और EQ है Emotional Quotient हम जैसे बाल लिवस्था से बड़े होते हैं और बुद्धी का विकास होता है IQ निश्चव बढ़ता है लेकिन EQ बड़े ये निश्चित नहीं है कई लोग बड़े होने पर भी भावनाओं से बच्चे के जैसे ही Emotionally Immature रह जाते और उनका विवाहर कैसा होता है अपने भावनाओं के लिए अपने मन की गंदकी के लिए बाहर दोश देखना एक महिला थी अपने पडोशियों की निंदा हर समय पती को करती रहती थी पती देव देखिये ये पडोशियों को उन्होंने कपड़े लटकाए हुए है और गंदे के गंदे साफे नहीं के अगले दिन गए पती देव इनकी दिवार पर कितनी मैल जमी हुई तीसरे दिन गए पती देव इनकी गाड़ी को देखिये कितनी मलन है पती देव अपना से रहलाई एक दिन पतनी ने उठकर खिड़की से बाहर देखा और का पती देव आज क्या हो गया है आज तो साफ पडोशियों के यहां साफ सुथरा ही मिल रहा है पती ने का मेम सहाब कुछ भी नहीं हुआ है रात में सोने से पहले हमने अपनी खिड़की को कपड़े से साफ कर दिया था तो खिड़की अपनी गंदी थी और दोश देख रहे थे बाहर यही तो मनुष्य की विडंबना है हमको लगता है संसार गड़बड है भगवान केते हैं इशावास्यमिदं सर्वं यत किंच जगत त्यान जगत ए मनुष्यों मैं सर्वग्य हूँ और मैंने यह संसार तुम्हारी शिक्षा है तु परफेक्ट बनाया है तुम्हें जो गड़बडी प्रतीत हो रही है तुम्हारे ही अंदर है देखिए पास्चात्य देशों में लोग चीज घाते हैं दूद से बना हुआ पदार्थ है तो एक बहुत भी बदमूदार चीज होती है उसका नाम है लिम्बरगर चीज दादा जी सोय हुए थे और उनके दोनों चार और तीन साल के पोतों को मजाक सूझा सोते हुए दादा जी की मूझ पर लिम्बरगर चीज लगा दी दादा जी जब उठे उन्होंने गहरा श्वास लेते हुए प्राणयाम क्या अरे भई ये बदमूदार कहा से आ रही है कहीं कोई मरा हुआ चुआ तो नहीं पड़ा साब अलमारियों को खोल के देखा कमरे में तो कोई चुआ नहीं बगल की कमरे से तो बदमू नहीं आ रही वहां जाके चेक किया वहां भी कोई मरा हुआ प्राणी नहीं था लेकिन पूरे घर से बदमू आ रही अरे भी बाहर कोई गंदा नाला तो नहीं फूट गया बाहर गए फिर श्वास लिया लगता है सारा संसार बदमू से बढ़ गया तो संसार ठीक ही था बदमू मात्र दादा जी की मूझ से आ रही थी इसी प्रकार से ये शास्त्र कहते चित में वही संसार अस्तत प्रयत्ने न शोधेत वैशंपाइन रिशी ने मैत्रई को कहा कि अरे मैत्रई ये चित ही तो संसार है इसी को तो शुद करना होगा तो अगर हमारी आदत सी बन गई है ये कल्युक खराब है ये गर्मेंट खराब है ये मुख्यमंत्री गड़बड है ये प्रधान मंत्री गड़बड है जराच चेक करें कई ऐसा तो नहीं कि हमारा स्वभाव सबसे गड़बड है तो जो औरों की ओर करता है अंगुस्ते नुवाई ये अंगुस्ते नुवाई देख ये तीन जुकी है तेरी ओर एक मरीज गया डॉक्टर के पास, डॉक्टर साब पयांकर दर्द हो रहा है, डॉक्टर ने कहां हो रहा है, उसके कंधे पर उसका हाथ लेके लगाया, यहां हो रहा है, अरे डॉक्टर साब बहुत परिशानी है, तो हाथ उसकी उंगली लेके घुटने पर लगाई, यहां पर बहुत दुख मिल रहा है, उसके पेट में लगा, यहां भी हो रहे, डॉक्टर साब, बहुत मुश्किल में हूँ, डॉक्टर ने उसकी उंगली उसको दिखाई, देखो, यहां लकडी का एक छोटा सा टुकडा फसा हुआ है, इसलिए तुम जहां उंगली को लगाओगे, वह नहीं पे दर्द होगा, शरीर में दर्द नहीं है, तुम्हारी उंगली के कारण गड़वड़ी है, ऐसे ही हम लोग कहते हैं कि यह सारा संसार गड़वड है, शास्त्र कहते हैं नहीं, पुरुष एवे दग्वं सर्वं यद्भूतं यद्चभाव्यं, पुरुष सुक्तं यह सारा संसार इश्वर रूप है, भागवान ने बनाया, और भागवान से उत्पन है, यो समझिये कि भागवान ही संसार बना, जैसे मकडी अपने अंदर से जाल निकालती है, यानि वो मकडी ही जाल बन जाती है, और जब जाल की आवशक्ता नहीं रहती, उसे वापस अपने शरीर में समा लेती है, तो भागवान ने संसार बनाया, और उसकी अंदर सर्वत्र व्याप्त हो गया, इसका मतलब क्या, कि हमारे दुखों का कारण ये संसार नहीं है, जो सबसे गड़बर चीज है, वो है हमारा अपना ही मन, सबसे बड़े शत्रू बहर नहीं है, काम, क्रोध, लोब, मो, हमारा अनियंतरित मन, जो हमारे ही भीतर है, अतब हमें अब दोश आरोपन करना, बंद करना है, और अपने भावनाओं के श्रिंगार की विधी को और गहराई में समझने का प्रयास करके, उसका अभ्यास करना है, कि अपने बहराई में अब दोश आरोपन करना है, और अभ्यास करना है, अधने लुड़े अवारा अनियंतरित में अब दोश आरोपन करना है, कर दो कर दो कर दो कर दो